पुल्वाम हमले की आज पहली बरसी है मिशले साल आज ही के दिन जैशे मुहम्मद के आतकवादियों ने काराना हरकत दिखाई थी दुनिया भर ने एक बार फिर पाक की नापाक हरकत को देखा था इस गर्णा के लिए पाकिस्तान की दुनिया भर में किरकरी हुई थी इस हमले में 40 CRPF के जवानों ने अपनी जान गवाई थी झाल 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 यानि की प्रेम दिवस मनाय जाता है लेकिन पिछले साल आतंक्यों ने अपने नापाक इरादे पूरे करने के लिए यही दिन चुना जब देश के शहरों में वेलेंटाइन दे मनाय जा रहा था तब पुल्वामा में पाकिस्तान समर्थित आतंगवादियों ने देश के सुरक्षा कर्मियों पर कायराना हमला किया कश्मीर के पुल्वामा जिले में जैश मौमत के एक आतंगवादी ने विसफोटकों से लदेवाहन से सियारपी अफजवानों की बस को टकर मार दी थी इसमें 40 जवान शहीद हो गए और कई गंभीर रूप से घायल हो गए थे यह आत्मगाती हमला सुरक्षा बलो पर अब तक का सबसे बड़ा आतंगी हमला था हमले में शहीद लोगों को प्राइम टीवी की तरफ से भावपूर्ण शध्धान जली Special Desk, Prime TV इंडिया